हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का वीडियो कक्षा बारह के बायोलॉजी से लिया गया है, जो यूपी बोर्ड की परीक्षा में बैठने वाले हैं। 2023 में बैठने वाले उन परीक्षार्थियों के लिए तैयार किया गया है जो इस बार अपनी परीक्षा को <clears throat> सुगम बनाने की तैयारी में जुटे हुए हैं। तो भाई ये दोस्तों, आपके पास ही हाजिर है ये आपका कोई मॉडल पेपर। तो मॉडल पेपर आपका इस तरह से पहला क्वेश्चन आपके आ गया स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आ गया पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, आवरण विहीन एक कोशिकीय जनन अंग प्रमुख लक्षण है किसके? आपको बताने हैं कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही है। <coughs> ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, अनावृत बीजी या थैलोफाइटा। तो कौन सा है इसमें? थैलोफाइटा। क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक झील में द्वितीय पोषण स्तर कौन है इसमें? एक झील में द्वितीय द्वितीय पोषण स्तर है, पहला पादप प्लवक, प्राण प्लवक, नितलक या फिर मछलियाँ। तो आपको बताने हैं कि इसमें द्वितीय पोषण स्तर कौन है। तो द्वितीय इसमें पोषण स्तर है ये दूसरा प्राण प्लवक। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें। अगला है आपका चिकनगुनिया विषाणु का वाहक है। तो जो आपका चिकनगुनिया है, ये देखिए आपका ये चिकनगुनिया विषाणु जो है <coughs> ये विषाणु का वाहक कौन है? तो चिकनगुनिया के विषाणु का वाहक है एडीज मच्छर। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, फास्फोडाइएस्टर बंध उपस्थित होता है। तो फास्फोडाइएस्टर बंध किसमें उपस्थित होता है? एटीपी में, एटीपी में, एडीपी में, सी ए एम पी में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन सही है आपका? इनमें से कोई नहीं। क्लियर। तो ये हुए आपके ऑब्जेक्टिव। अब आपको ले चलते हैं हम लिखित की दुनिया में, जहां आप अति लघुत्तरीय क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो पहला आपका ये आ गया अति लघुत्तरीय क्वेश्चन। ये ये क्वेश्चन है आपका, निमीलिता को परिभाषित कीजिए तथा एक उदाहरण दीजिए। निमीलिता किसे कहते हैं आपको बताना है कि निमीलिता की परिभाषा दीजिए और इसका उदाहरण दीजिए। तो देखिए आंसर आपका ये है, कुछ द्विलिंगी पुष्प ऐसे होते हैं जो कभी खिलते नहीं हैं, अर्थात उनमें फूल नहीं होते हैं। अगले ऐसे पुष्प होते हैं जो खिलते नहीं होते हैं, खिलते नहीं हैं। इन पुष्पों को निलीमित कहते हैं। क्या कहते हैं? निमीलित पुष्प कहते हैं। ऐसे पुष्पों में बंद अवस्था में ही परागकोश फट जाता है, जिससे पराग जिससे परागकण पुष्प के वर्तिकाग्र पर बिखर जाते हैं और स्वपरागण हो जाता है। इस प्रक्रिया को निमीलिता कहते हैं। जैसे कनकौआ, गुलमेहंदी, मूंगफली, बनफसा आदि। ठीक है, ये है एक आपका आंसर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया। ये है आपका अगला क्वेश्चन, जेड डीएनए क्या है, इसके प्रत्येक कुंडल में कितने न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं? ठीक है, जेड डीएनए क्या है, पूछ रहा है कि जेड डीएनए क्या है, इसके प्रत्येक कुंडल में कितने न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। तो आपको बताने हैं कि जेड डीएनए क्या है। चलिए अगले क्वेश्चन के इसका आंसर देखें। ये आंसर, उच्च लवणता की स्थिति में B Z B DNA परिवर्तित होकर के जेड डीएनए बनाता है। ठीक है, ये आपको बताना है कि उच्च लवणता की स्थिति में बी डीएनए परिवर्तित होकर के जेड डीएनए बनाता है। इसमें कुंडलन वामावर्त होता है, कुंडलन का व्यास अट्ठारह एंगस्ट्राम तथा प्रत्येक कुंडल में बारह जोड़ी न्यूक्लियोटाइड होती है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जनन स्वास्थ्य केवल स्वस्थ जनन क्रियाओं से संबंधित है, टिप्पणी कीजिए। जनन स्वास्थ्य केवल जनन केवल स्वस्थ जनन क्रियाओं से संबंधित है, टिप्पणी कीजिए। तो आंसर आपका ये है कि जनन स्वास्थ्य केवल स्वस्थ जनन क्रियाओं से ही नहीं अपितु जनन के सभी पहलुओं शारीरिक, भावनात्मक व सामाजिक की कुशलता से संबंधित है। <coughs> ठीक है, अगला क्वेश्चन, ऐसे तीन विषाणु के नाम बताइए जिनमें आरएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है। ठीक है, ये आपको अनुवांशिक ऐसे वायरस का नाम बताना है जिनमें वायरस में आरएनए अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है। ठीक है, तो ये है आपका पहला है human immunodeficiency virus HIV वाले, अगला है इन्फ्लुएंजा वायरस और अगला है टोबैको मोज़ेक वायरस टीएमवी में। इन तीनों में क्या होते हैं कि जो एच इनमें आरएनए होता है ये अनुवांशिक पदार्थ होता है। ठीक है, अक्सर डीएनए ही अनुवांशिक पदार्थ होता है, लेकिन वायरस में क्या होता है कि वायरस में या तो डीएनए पाया जाएगा, ठीक है, वायरस की तो ये टेंडेंसी होती है कि या तो इसमें दोनों डीएनए या आरएनए पाया जाता है। ठीक है, या तो इसमें डीएनए पाया जाएगा या तो आरएनए, तो <coughs> दोनों इसमें पाया नहीं जाता है, तो इसमें केवल आरएनए पाया जाता है, तो यही इसमें अनुवांशिक पदार्थ हो जाता है। क्लियर। चलिए कौन कौन से हैं? एचआईवी, इन्फ्लुएंजा और टीएमवी। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े।
अगला क्वेश्चन है, बांध परियोजना का वर्णन कीजिए। ओ सॉरी, बाघ बाघ बांध नहीं, बाघ परियोजना। तो बाघ परियोजना बताया जा रहा है कि इसका परियोजना का आरंभ कब हुआ, कहाँ कहाँ आपके बाघ के लिए रिजर्व स्थान रखे गए हैं, तो ये आपको बताने हैं। बाघ बाघ परियोजना कहाँ है, तो ये है आपका बाघ परियोजना। इस परियोजना का आरंभ उन्नीस सौ तिहत्तर में किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य उद्देश्य विभिन्न राष्ट्र विभिन्न राष्ट्रीय उद्यानों में बाघों का संरक्षण करना है। इसमें संबंधित राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं? इसमें जो संबंधित है वो राष्ट्रीय उद्यान है ये Corbett national park, Nainital, Ranthambore राष्ट्रीय उद्यान, सवाई माधोपुर राजस्थान और सुंदरबन चीता अभ्यारण्य पश्चिमी बंगाल। तो ये आपकी बाघ परियोजना होगी। क्लियर? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मादा युग्मकोद्भिद के एक बीजाणु विकास से क्या समझते हैं, मतलब इसको क्या कहते हैं? अगला तो तीसरा का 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 उत्तर देखिए ये है आपका, गुरु बीजाणु जनन के फलस्वरूप बने गुरु बीजाणु चतुष्फलक में से तीन नष्ट हो जाते हैं और केवल एक ही गुरु बीजाणु ही सक्रिय होता है जो मादा युग्मकोद्भिद का विकास करता है। गुरु बीजाणु का केंद्रक तीन सूत्री विभाजनों द्वारा आठ केंद्रक बनाता है। प्रत्येक ध्रुव पर चार चार केंद्रक व्यवस्था होती है। ठीक है, भ्रूण के बीजांड बीजांडद्वारी ध्रुव पर स्थित चारों केंद्रक में से तीन केंद्रक कोशिकाएं अंड उपकरण बनाते हैं, जबकि निभागी सिरे के चार केंद्रकों में से तीन केंद्रक एंटीपोडल कोशिकाएं बनाते हैं। दोनों ध्रुवों से आए एक एक केंद्रक केंद्रीय कोशिका में संयोजन द्वारा ध्रुवीय केंद्रक बनाते हैं, जो कि मादा सिर्फ एक ही गुरु बीजाणु में गुरु बीजाणु से विकसित होता है, अतः इसे गुरु बीजाणु इस अतः इसे एक बीजाणुज विकास कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका खा खंड है, कोशिकाओं व टी कोशिकाओं का निर्माण व इसमें से अंतर कैसे होता है। तो देखिए ये आपका है बी कोशिका और टी कोशिका में अंतर। बी कोशिका इसका प्रमुख अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है, इसका प्रकुंचन थाइन थाइमस ग्रंथि में होता है। ये तरल प्रतिरक्षा में भाग लेते हैं, ये कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा में भाग लेता है। और अगला है ये प्रत्यारोपित अंगों के विरुद्ध क्रिया में भाग नहीं लेता, यह प्रत्यारोपित अंगों की अस्वीकार्यता हेतु उत्तरदायी है। इसकी प्लाज्मा कोशिकाएं संक्रमण स्थल पर नहीं जाती, ये ये नहीं जाती हैं, अपने स्थान पर ही एंटीबॉडी बनाती हैं और टी लिम्फोसाइट संक्रमण स्थल पर जाती है और एंटीबॉडी नहीं बनाती। अगला क्वेश्चन है, एक संकर और दो संकर में अंतर पर स्पष्ट कीजिए। एक संकर और दो <coughs> संकर क्या है? एक संकर और दो संकर में अंतर। एक ही लक्षण के दो विभिन्न गुणों का अध्ययन किया जाता है और द्विसंकर में दो विपर्यासी लक्षणों का अध्ययन किया जाता है, जैसे सफ़ेद सफ़ेद गुलाबी या मने हरा झुर्री, हरा गोल पीला है ना, इसमें दो दो विपर्यासी लक्षण लिए जाते हैं। एक संकर क्रॉस में एक ही लक्षण लिया जाता है। इसमें ऐसा जो इसमें एक जीन स्थल पर युग्म विकल्पीय युग्म बनाता है और द्विसंकर में ऐसा जो इनमें दो जीन स्थल पर युग्म विकल्प युग्म विकल्पीय स्थल भिन्न भिन्न होते हैं। सिर्फ एक ही लक्षण में भिन्न होता है और इनमें दो लक्षण भिन्न होते हैं। ठीक है, ये आपके हैं एक संकर और दो संकर में अंतर। न्यूक्लियोसाइड तथा न्यूक्लियोटाइड में अंतर बताने हैं आपको। न्यूक्लियोसाइड तथा न्यूक्लियोटाइड में क्या अंतर है? ठीक है, ये आपका न्यूक्लियोसाइड तथा न्यूक्लियोटाइड में अंतर। यह नाइट्रोजन क्षारक पेंटोज शर्करा एन ग्लाइकोसिडिक बांड के अणुओं के संयोजन से बनता है और यह न्यूक्लियोसाइड के फाइव फास्फोएस्टर बंध द्वारा फास्फेट अणुओं के संयोजन से बनता है। ये क्षारीय स्वभाव के होते हैं और न्यूक्लियोटाइड अम्लीय स्वभाव के होते हैं। न्यूक्लियोसाइड में ये तीसरा है, ये न्यूक्लियोटाइड के घटक हैं और ये न्यूक्लिक अम्ल ऊर्जा वाहक तथा सह एंजाइम के घटक हैं। क्लियर। अगला क्वेश्चन, कोई द्विगुणित जीन छह स्थलों में स्थलों के लिए विषम युग्मजी है, कितने प्रकार के <coughs> युग्मक उत्पादन होंगे? ये आपका सही। जब कोई द्विगुणित जीन छह स्थलों के लिए विषम युग्मजी होता है, अर्थात किसी त्रिसंकर के तुलनात्मक लक्षणों के तीन जोड़े जीन होते हैं, प्रत्येक जोड़े लक्षण का भी संयोजन <coughs> दूसरे जोड़े के से स्वतंत्र होता है, तो द्विगुणित जीवन छह स्तरों के लिए विषम युग्मी होता है, जैसे लंबे पीले और गोल बीज वाले। शुद्ध जनकों का संकरण नाटे, हरे और झुर्रीदार बीज वाले पौधों से कराने पर एफ वन पीढ़ी से प्राप्त प्राप्त संकर लंबे और गोल बीज वाले पौधों की विषम युग्मी gene T T R R Y Y होती है। इसमें आठ प्रकार के युग्मक बनते हैं, ठीक है, जो आपको दिखाई दे रहा है। अर्थात एफ वन पीढ़ी के सदस्यों के जीन युग्मक निर्णय निर्माण के समय स्वतंत्र होकर के नए नए संयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके चौथा है, यदि अनुलेखन इकाई में कूटलेखन रज्जु के अनुक्रम को निम्नवत लिखा जाए <coughs> ये तो दूत आरएनए के अनुक्रम को लिखिए।
आरएनए का निर्माण डीएनए से होता है। आरएनए का की सामान्यतः एक रज्जु की रचना होती है। इसमें थायमीन नाइट्रोजनीकृत क्षार के स्थान पर यूरेसिल पाया जाता है। डीएनए का एक रज्जु से अनुवांशिक सूचनाओं का दूत आरएनए में प्रतिलिपिकरण क्रिया करने पर प्रतिक्रिया अनुलेखन प्राप्त करती है। यदि कूटलेखन रज्जु के क्रम आपके इस तरह से है तो आपका फाइव डैश से थ्री डैश, तो दूत आरएनए के अनुक्रम को इस तरह से लिखा जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए प्रभाविता के नियम की व्याख्या कीजिए। ये एक ही लक्षण के लिए विपर्यासी पौधे के मध्य में संकरण के एक संकर एक संकर क्रॉस कहलाता है। जैसे जब मटर के लंबे व बौने पौधे के मध्य में संकरण कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में सभी पौधे लंबे किंतु <coughs> समयुग्मी किंतु विषमयुग्मी होते हैं। एफ वन पीढ़ी के लिए लंबेपन के लिए उत्तरदायी कारक टी बौनेपन के कारक स्मॉल टी पर प्रभावी होता है। यहाँ पर देखिए टी कारक अप्रभावी होता है, अतः एफ वन पीढ़ी में उपस्थित होते हैं होते हुए भी स्वयं को प्रकट नहीं कर पाता है। सभी सभी एफ वन एफ वन पौधे लंबे होते हैं, अतः एक लक्षण को नियंत्रित करने वाले कारक युग्म में जब एक कारक दूसरे कारक पर प्रभावी होता है तो इसे क्या कहते हैं? प्रभाविता कहते हैं। ठीक है, ये अगला है उपभोक्ता किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, लिखिए। आपको बताना है कि उपभोक्ता किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए उपभोक्ता क्या है। उपभोक्ता जंतु द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित होता है। ठीक है, उपभोक्ता क्या है? जंतुओं द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित होता है, इसलिए जंतुओं को उपभोक्ता कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज तत्व हमारे भोजन के अवयव हैं जो अनाज, बीज, फल, सब्जी आदि से प्राप्त होते हैं। ये सब पौधों की ही देन है। कुछ जंतु मांसाहारी होते हैं जो अपना भोजन शाकाहारी जंतुओं से जंतुओं का शिकार करके प्राप्त करते हैं। उपभोक्ता अग्रलिखित प्रकार के होते हैं। पहला है प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता। प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता जो है ये शाकाहारी होते हैं। इसके अंतर्गत खरगोश, बकरी, टिड्डा, चूहा, हिरन, गाय, हाथी आते हैं। दूसरे उपभोक्ता कौन कौन से हैं? द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता मांसाहारी होते हैं। ये प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी को अपना शिकार करते हैं। सर्प जैसे सर्प, मेढक, गिरगिट, छिपकली पक्षी, लोमड़ी। तृतीय उपभोक्ता कौन है? तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता, इसमें द्वितीय उपभोक्ता को खाने वाले मांस जंतु आते हैं, जैसे बाज बाज सर्प का शिकार करता है, बड़ी मछली छोटी मछलियों का शिकार करती है, चिड़िया मांसाहारी मछलियों का शिकार करती है। ठीक है, कुछ जंतु ऐसे, कुछ जंतु एक से अधिक श्रेणी के उपभोक्ता हो सकते हैं, जैसे जैसे बिल्ली है, मनुष्य है। ये मांसाहारी व शाकाहारी दोनों प्रकार के होते हैं, और जो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों होते हैं उन्हें आप जानते हैं कि उन्हें सर्वभक्षी कहा जाता है, सर्वाहारी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्रवास चयन के प्रभाव को कम या बंद कम कर सकता है क्यों? तो देखिए, प्रवास द्वारा जीन प्रवाह होती है, अतः हार्डी वीनबर्ग संप्रवर्तित होता है। प्रवास किसी समष्टि के जीन पूल में ए उस एलील को समृद्ध कर सकता है जो चयन किया गया है, अतः चयन के प्रभाव को बढ़ा देता है। दूसरी ओर प्रवास जीन पूल में चयनित एलील को कम कर के चयन के प्रभाव को भी मंद कर सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है आपका, भोपाल त्रासदी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। भोपाल त्रासदी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए आपको का खंड है। भोपाल त्रासदी में देखिए, भोपाल त्रासदी कब हुई थी? तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की मध्यरात्रि में भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड कंपनी एक थी के कारखाने में संयंत्र के दुर्घटनावश निकली गैसों के कारण अनेक लोगों को सोते हुए अकारण ही मृत्यु हो गई तथा बहुत से लोग कई अन्य असाध्यों की बीमारियों का शिकार हो गए। यह घटना भोपाल गैस त्रासदी कहलाती त्रासदी कहलाती है। इस कारखाने में मिथाइल आइसोसाइनाइड जैसे विषैली गैस के रिसाव से लगभग दो हज़ार व्यक्तियों की जान गई और हजारों लोग लोगों हजारों लोग आँख श्वास के गंभीर रोग के शिकार हो गए। यह भी अनुमान है कि इस संयंत्र से निकली गैसें मिथाइल आइसोसाइनाइड यानी आइसोसाइनेट के साथ एक और बहुत ही विषैली गैस जिसे फाइजिन कहते हैं, इसका भी निकलना हुआ था। ठीक है, तो आप जानते हैं कि जो <coughs> भोपाल त्रासदी गैस है ये कब हुई थी? तीन दिसंबर <coughs> उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी भोपाल में। कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो इसमें देखिए विषैली गैस मिथाइल आइसोसाइनेट। ठीक है, अगला है वन्य प्राणी उत्पादों के लिए मनुष्य को लोभ शीर्षक पर टिप्पणी लिखना है। तो ये देखिए, स्वतंत्रता के बाद क्रीड़ा आखेट का स्थान चमड़े, मांस, हाथी दांत, औषधियों, सुगंध द्रव्यों, साज सज्जा, स्मृति चिन्हों, संग्रहालयों, निर्देशों आदि के लिए वन प्राणियों की चोरी और सीनाजोरी से शिकारी ने ले लिया है। इस प्रकार वन्य प्राणी का विनाश व्यापक और तीव्र गति से होने लगा है। उदाहरण, एक कामोत्तेजक औषधि के संश्लेषण में प्रयुक्त सींग के सींग के लिए गहने का प्रयोग विगत चालीस से पचास वर्षों के व्यापक वर्षों में व्यापक वध हुआ। इस प्रकार हाथी दांत के लिए हाथियों का, कस्तूरी के लिए मृग कस्तूरी का, चर्बी, मांस, खाल आदि के लिए होयल का, फर के लिए हिमालय हिमचीते का, चमड़े के लिए बाघों का, लोमड़ियों, घड़ियालों, सांभर, सांपों आदि का व्यापक वध हुआ है और भी हो रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, शुक्राणुजनन की प्रक्रिया के नियमन में शामिल हार्मोनों के नाम बताइए। तो ये है आपके शुक्राणुजनन की प्रक्रिया में नियमन, प्रक्रिया के नियमन में निम्न हार्मोन शामिल है। पहला है gonadotropin releasing hormones, luteinizing hormones, follicle stimulating hormones, androgen और इनहिबिन। ठीक है, तो ये आपके <coughs> शुक्राणुजनन हार्मोन है। क्लियर, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में विभेद कीजिए, प्रभाविता, अप्रभाविता और समयुग्मी और विषमयुग्मी में आपको प्रभाव, आपको भेद करना है। ठीक है, तो पहला आपका है प्रभाविता तथा अप्रभाविता का। देखिए ये है आपका प्रभाविता, इसमें असमान कारकों के जोड़े में कोई एक कारक दूसरे पर हावी हो जाता है, यानी प्रभावी हो जाता है। अप्रभाविता, इसमें असमान कारकों के जोड़ों में से कोई एक कारक दूसरे से छिप या दब जाता है। दूसरा है, यह संकरण के पश्चात प्रथम पीढ़ी में विपर्यासी गुण के युग्म में दिखाई देता है और यह संकरण के पश्चात प्रथम पीढ़ी में विपर्यासी गुणों के युग्म में उपस्थित किंतु प्रकट नहीं होता है। अगला है समयुग्मी तथा विषमयुग्मी प्रभाव, समयुग्मी विषमयुग्मी में अंतर।
इसमें एक कारक, इसमें एक कारक के दोनों युग्म विकल्पी समान होते हैं। इसमें एक कारक के दोनों विकल्पी समान होते हैं। जनन के समय एक ही प्रकार के युग्म बनते हैं और इसमें अलग अलग युग्मक बनते हैं। इनके संतान जनक के समजीनी समलक्षणी होती हैं। इनमें संतान, इनकी संतान में प्रभावी व अप्रभावी लक्षण होते हैं। अगला क्वेश्चन है, संकर ओज पर टिप्पणी लिखिए। अथवा पादप प्रजनन द्वारा उन्नत खाद्य गुणवत्ता वाले पौधों के लिए निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रजनन सुधार के उद्देश्यों का उल्लेख कीजिए। संकर ओज वह स्थिति जिसमें संकर प्रणाली अथवा पौधा किसी एक अथवा अधिक लक्षणों में अपने जनकों से अधिक उन्नत या सशक्त होता है, जिस प्रकार बढ़ी हुई सशक्तता को इस प्रकार बढ़ी हुई सशक्तता को संकर ओज कहते हैं। इस प्रकार जी एच शुक्ल, जी एस सुल ने किया था। इस शब्द का प्रयोग किसने किया था? <coughs> जी एच सुल ने किया था। संकर ओज के उच्च गुण उच्च गुण अस्थायी नहीं होते हैं, अतः जब ये आवश्यक हो तो पुनः संकरण के द्वारा पौधों के वांछित गुण विकसित किए जाते हैं। संकर ओज के प्रभाव ये <coughs> परंपरागत देसी प्रजातियों के मुकाबले संकर प्रजाति आकार, परिमाप व देखने में अधिक विकसित, पादप प्रजनकों के लिए अधिक पैदावार तथा बेहतर गुणवत्ता वाले महत्वपूर्ण होते हैं। दूसरा, संकरण द्वारा जीवों की रोग प्रतिरोधी क्षमता बढ़ जाती है, ऐच्छिक गुणों का संरक्षण एवं प्रसार होता है, संकर शक्ति वृद्धि तथा प्राप्त जीव की प्रजनन क्षमता कम हो जाती है। अगला, सक्रिय तथा निष्क्रिय प्रतिरक्षा में अंतर बताइए। यह है सक्रिय तथा निष्क्रिय, सक्रिय प्रतिरक्षा और निष्क्रिय प्रतिरक्षा। जब व्यक्ति के शरीर में अपनी कोशिकाएं रोगाणुओं के प्रति प्रतिरक्षा पैदा करती हैं तो ये तो इस प्रकार की प्रतिरक्षा सक्रिय होती है, और जब शरीर की रक्षा के लिए किसी अन्य जीव के शरीर में बने प्रतिरक्षा सीधे ही शरीर को दिए जाते हैं तो इसे निष्क्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। यह <coughs> प्रतिरक्षा धीमी होती है, इसमें प्रभावशाली अनुक्रिया प्रदर्शित होने में अधिक समय लगता है और यह प्रतिरक्षा तुरंत प्रभावी होती है। और तीसरा है, यह पूरे जीवन कार्य करती है, लेकिन इसका प्रभाव कुछ ही समय के लिए होता है, जैसे मानव में चेचक के प्रतिरक्षा, मानव में काली खांसी, टेटनस, रेबीज, पोलियो आदि के टीके। ठीक है, अगला यह अगला क्वेश्चन है आपका, व्याख्या करके बताइए कि अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक जनन सदैव अंतर सम, अंतर संबंधित है।
लैंगिक जनन करने वाले जीवधारियों में प्रजनन के लिए अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक जनन प्रक्रिया होती है। सामान्यतः लैंगिक जनन करने वाले जीव द्विगुणित होते हैं। इनमें युग्मक निर्माण अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। ठीक है, युग्मकों के गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, अर्थात युग्मक अगुणित होते हैं। निषेचन के फलस्वरूप नर तथा मादा अगुणित युग्मक युग्मन द्वारा द्विगुणित युग्मनज बनाते हैं। द्विगुणित युग्माणु <coughs> से भ्रूणीय परिवर्धन द्वारा नए जीव का विकास होता है। अर्धसूत्री विभाजन किसी प्रजाति में गुणसूत्र संख्या लैंगिक जनन के दौरान स्थिर बनाए रखने में मदद करती है। ठीक है, अगुणित जीवों में युग्मक निर्माण सूत्री विभाजन के द्वारा जाइगोटिक विभाजन अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका, बंध दंपतियों को संतान पाने हेतु सहायता देने वाली विधियाँ क्या हैं? तो बंध दाम्पत्य को देखिए ये है, बंध दाम्पत्य को संतान प्राप्त करने की सहायता के निम्न विधियाँ। पहला परखनली विधि यानी टेस्ट ट्यूब बेबी। इसके अंतर्गत शुक्राणु व अंडाणु का इन विट्रो निषेचन कराया जाता है। उसके बाद भ्रूण को सामान्य स्त्री के गर्भाशय में प्रत्यारोपित कर दिया जाता है। स्त्री के गर्भ में गर्भ में काल, स्त्री के गर्भ में गर्भकाल की अवधि पूर्ण होने पर समान रूप से शिशु को जन्मा जा सकता है। ठीक है, दूसरा है युग्मक अंतः फैलोपियन स्थानांतरण द्वारा। इस विधि का प्रयोग उन महिलाओं पर किया जाता है जो लंबे समय से बंद हैं। इसके अंतर्गत लेप्रोस्कोप की सहायता से फैलोपियन नलिका में एम्पुला में शुक्राणु व अंडाणु का निषेचन कराया जाता है। और तीसरा विधि है अंतःकोशिका द्रव्यी शुक्राणु भेदन। इसके अंतर्गत शुक्राणुओं को प्रयोगशाला में संबंधित माध्यम में रख करके प्रत्यक्ष ही अंडाणु में भेद दिया जाता है। तत्पश्चात भ्रूण या युग्मक का युग्मक को स्त्री के गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। और तीसरा है कृत्रिम गर्भाधान। इसका प्रयोग उन पुरुषों पर किया जाता है जिनमें शुक्राणुओं की कमी होती है। इस विधि में पुरुष के वीर्य को एकत्रित करके स्त्रियों की यौन में स्थापित कर दिया जाता है। इससे अतिरिक्त निसंतान दंपति अनाथ व आश्रयहीन बच्चों को कानूनी रूप से गोद गोद ले सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ है आपके कुछ विधि है जिसके द्वारा उनको भी बच्चे से यानी संतान सुख मिल सकता है। घरेलू वाहित मल के विभिन्न घटक क्या हैं और वाहित मल के नदी में विसर्जन से होने वाले <coughs> ये देखिए, घरेलू वाहित मल मुख्य रूप से जैव निम्नीकरण कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिनका अपघटन आसानी से होता है। इसका परिणाम इसका परिणाम सुपोषण होता है। घरेलू वाहित मल के विभिन्न घटक निलंबित ठोस, कोलाइडी कोलाइडी पदार्थ, विलीन पदार्थ, वाहित मल, ये निलंबित पदार्थ जैसे बालू, गाद, चिकनी मिट्टी, विलीन पदार्थ, पोषक नाइट्रो ये है। वाहित मल के नदी में विसर्जन होने वाले प्रभाव ये देखिए। अभिवाही अभिवाही जलाशय में में जैव पदार्थों के जैव निम्नीकरण से जुड़े जीव, सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन की काफ़ी मात्रा में उपयोग करते हैं। बाहित मल विसर्जन स्थल पर भी अनुप्रवाह जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा तेज़ी से घट जाएगी और इससे इसके कारण मछलियाँ व अन्य जलीय जीवों की क्या हो जाएगी, राम नाम सत्य हो जाएगी। जलाशयों में काफ़ी मात्रा में पोषक पोषकों की उपस्थिति के कारण पलकीय शैवालों अतिशय वृद्धि, जिसे शैवाल स्फोटन कहा जाता है। शैवाल स्फोटन के कारण जल की गुणवत्ता घट जाती है और मछलियाँ मर जाती हैं। ये सब कारण होते हैं, ठीक है, देख लीजिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उत्परिवर्तन क्या है, उत्परिवर्तन किसने प्रतिपादित किया, स्वजात और प्रेरित उत्परिवर्तन का उदाहरण सहित बताइए। तो आपको बताना है उत्परिवर्तन क्या है। उत्परिवर्तन गुणसूत्रों का निर्माण न्यूक्लियोप्रोटीन से होता है। न्यूक्लियोप्रोटीन न्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन से बने होते हैं। डीएनए अणुओं के रासायनिक संयोग से होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं, उत्परिवर्तन कहते हैं। और उत्परिवर्तन के फलस्वरूप डीएनए अणुओं के न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड क्षारक जोड़ियों के अनुक्रम बदल देते हैं। डीएनए अणुओं की संरचना में विभिन्नता के कारण विभिन्नताएँ उत्पन्न होती हैं। उत्परिवर्तन के सिद्धांत को सर्वप्रथम किसने दिया? ह्यूगो डिवरीज ने दिया। जीन उत्परिवर्तन, जीन उत्परिवर्तन गुणसूत्र उत्परिवर्तन, गुणसूत्र समूह उत्परिवर्तन के कारण विभिन्नताएँ होती हैं। इसको देखिए, जो आपके बस जीवधारियों में उत्परिवर्तन के जो आधार हैं वो उसके दो मुख्य भाग हैं। पहला है दैहिक उत्परिवर्तन और दूसरा है जननिक उत्परिवर्तन। तो पहला देखेंगे आप दैहिक क्या है। बहुकोशीय जीवों में जैविक क्रियाएं दैहिक कोशिकाओं द्वारा होती हैं। कभी कभी हानिकारक पदार्थ विकिरण द्वारा विकिरण अथवा विषाणु संक्रमण के फलस्वरूप दैहिक कोशिकाओं का डीएनए प्रभावित हो जाता है, इसे दैहिक परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। और ये दैहिक परिवर्तन ये जो होते हैं, ये वंशागत नहीं होते हैं। जननिक उत्परिवर्तन क्या होते हैं? जनन कोशिकाएँ संतानोत्पत्ति से संबंधित होती हैं। जनन कोशिकाओं में नर तथा मादा युग्मक बनते हैं। युग्मकों के संलयन से युग्मन, युग्मनज बनता है। युग्मनज से भ्रूण विकास द्वारा संतति का विकास होता है। जननिक कोशिकाओं में होने वाले उत्परिवर्तन को जननिक उत्परिवर्तन कहते हैं। इसके फलस्वरूप उत्पन्न विभिन्नताएं वंशागत होती हैं। <coughs> ठीक है, ये अगला क्वेश्चन है, लिंग संलग्न लक्षणों से आप क्या समझते हैं? लिंग संलग्न लक्षणों से आप क्या समझते हैं? ये देखिए, प्राय लिंग गुणसूत्रों पर गुणसूत्रों पर लक्षणों के जो जीन होते हैं उनका संबंध लैंगिक गुणों से होता है। ये जीन ही जंतु के लैंगिक द्विरूपता के लिए जिम्मेदार होती हैं। फिर भी जंतुओं का गुण अत्यंत जटिल और व्यापक होता है और इसे निर्मित करने के लिए अनेक ऑटोसोमल जीन्स भी प्रभावी होते हैं। दूसरी ओर लिंग गुणसूत्रों पर कुछ जीन लैंगिक लक्षणों के अतिरिक्त अन्य लक्षणों वाले भी कायिक या दैहिक लक्षणों वाले होते हैं, ठीक है। इनकी वंशागत लैंगिक संलग्न वंशागत अथवा लिंग संलग्न कहलाती है। <coughs> मनुष्य में इस प्रकार के लगभग 120 लक्षणों की वंशागत पाई गई है। मनुष्य के लिए लिंग निर्धारण करने के लिए एक्स गुणसूत्र एक्स व गुणसूत्र वाई होते हैं। यद्यपि इनकी संरचना में विभिन्नता देखी गई दिखाई देती है, फिर भी वर्तमान जानकारी के अनुसार गुणसूत्रों के कुछ भाग समजात होते हैं जो अर्धसूत्री विभाजन के समय गुण सम के समय सूत्र युग्मन करते हैं, ठीक है। अब देखिए, यक्स संलग्न, वाई संलग्न और एक्स। तो यक्स संलग्न क्या है? यक्स गुणसूत्र के असमजात खंडों पर अनेक लक्षणों के जीन स्थित होते हैं। वाई गुणसूत्र पर इनका युग्म विकल्पी नहीं होता है। वंशागत में ये लक्षण पुत्रों को को केवल माता से तथा पुत्रियों को माता व पिता दोनों से प्राप्त होते हैं। इन्हें हाइड्रिक लिंग संलग्नता कहा जाता है, जैसे वर्णांधता, रतौंधी, हीमोफीलिया आदि। वाई संलग्न कौन से हैं? इनके जीन वाई गुणसूत्रों के आज के असमजात खंडों पर स्थित होते हैं। इस प्रकार सहयोगी यक्स गुणसूत्रों पर उनके एलील नहीं पाए जाते, अतः प्रत्येक संतति में पिता से केवल पुत्रों तक ही जाते हैं। ऐसे इन्हें होलैंड्रिक लिंग संलग्न गुण भी कहते हैं तथा इसकी वंशागत को होलैंड्रिक वंशागत कहा जाता है, जैसे <coughs> कर्णपल्लों की हाइपरट्राइकोसिस।
ठीक है, और अगला एक्स वाई संलग्न क्या है? एक्स वाई संलग्न इसके इसके जीन्स एलील्स के रूप में एक्स व वाई गुणसूत्रों के समजात खंडों पर होते हैं। अतः इसकी वंशागत पुत्रों और पुत्रियों में सामान्य ऑटोसोमल लक्षणों की भांति होती है। अतः इन्हें अपूर्ण लिंग संलग्न लक्षण भी कहा जाता है। अगला है लिंग प्रभावित लक्षण। ठीक है, देख लीजिए आप, लिंग सीमित लक्षण, उदाहरण वर्णांतता की वंशागत। अगला देखिए हीमोफीलिया के वाहक किस तरह से होते हैं, इसको आपको चित्र में देख लेना है। अगला है जीवन की उत्पत्ति में ओपेरान सिद्धांत। ये देखिए ओपेरिन ने क्या कहा है। ओपेरिन के पदार्थ पदार्थवाद के अनुसार पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति भौतिक रासायनिक प्रक्रियाओं के फलस्वरूप हुई है। आज पृथ्वी पर करोड़ों वर्षों तक वाली करोड़ों वर्षों तक होने वाली रासायनिक प्रक्रियाओं के फलस्वरूप पहले अकार्बनिक तथा बाद में कार्बनिक पदार्थों का निर्माण हुआ। प्रथम चरण बताया, पृथ्वी पर पाँच हज़ार से छः हज़ार डिग्री सेल्सियस के कारण सभी पदार्थ सभी पदार्थ परमाणु अवस्था में थे, है ना, ये बताया। फिर द्वितीय चरण बताया, तृतीय चरण, है ना, चतुर्थ चरण, देखते रहो, पंचम चरण, आप इसको नोट करते रहे, षष्ठम, सप्तम। अगला है जैव विकास के जीवाश्म विज्ञान। जीवाश्म किसे कहते हैं? जीवाश्म का अध्ययन जीवाश्म विज्ञान पेलियोन्टोलॉजी कहलाता है। ठीक है, जीवाश्म का अर्थ है उन जीवों की <coughs> उन जीवों के बचे हुए अंश जो अब से पहले लाखों करोड़ों वर्ष पूर्व जीवित रहे होंगे। जीवाश्म लैटिन शब्द फॉसिल से बना है, जिसका मतलब है खोदना। यह जीव विज्ञान का एक महत्वपूर्ण शाखा है जो भी जो जीव विज्ञान की भूविज्ञान से जोड़ती है। अश्मीभूत जीवाश्म जीवाश्म में सांचा ठीक है, ये जीवाश्म के महत्व। ठीक है, तो यहीं तक आपका ये वीडियो है। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।